दोस्तों, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट excel में डेली काम करते हो और माइक्रोसॉफ्ट excel में pivot table आप सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो तो आपको pivot table की ये हिडन tricks एंड टिप्स पता होनी चाहिए, जो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले कुछ लोगों का सवाल रहेगा कि सर ये pivot table होता क्या है, तो उनको मैं बताऊँ कि pivot table माइक्रोसॉफ्ट excel के अंदर एक ऐसा पावरफुल ऑप्शन है जिसकी मदद से आप excel के अंदर समराइज रिकॉर्ड चुटकियों में निकाल सकते हैं। और इस pivot table के ऊपर मैंने तीन घंटे का एक बड़ा वीडियो बनाया, बेसिकली वीडियो नहीं आप बोल सकते, इसे मूवी बोलेंगे। तीन घंटे का मूवी जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप अभी चेक कर सकते हैं, जहाँ पे मैंने pivot table beginners to advance explain किया है कि भाई pivot table की मदद से हम कैसे समराइज रिकॉर्ड निकाल सकते हैं, pivot table में स्लाइसर कैसे ऐड करते हैं, टाइमलाइन कैसे ऐड कर सकते हैं, कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं, ऐसे ढेर सारे अलग अलग थर्टीन चैप्टर के साथ ये पूरा पूरा मूवी बना है, थर्टीन एपिसोड के साथ मूवी बना है। तो ज़रूर चेकआउट करना, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी, ऊपर आई बटन में भी लिंक मिलेगी। जिनको pivot table पता नहीं, जो बेसिकली स्टूडेंट्स है excel के, वो जरूर pivot table डिटेल में सीखिए, ये मेरा रिकमेंडेशन रहेगा। और जिनको pivot table आता है ऑलरेडी, उनको भी कुछ नई चीज़ें सीखने मिलेगी उस वीडियो के अंदर। फिलहाल तो इस वीडियो में भी नई चीज़ें सीखने मिलने वाली ten hidden tricks and tips मैं आपको pivot table की बताने वाला हूँ, तो इंटरेस्ट हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। सीधी बात, नो बकवास। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। खास मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. Trick number one, set custom order. यहाँ पे स्क्रीन पे मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप डेटा देख सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे सब कैटेगरी एंड रीजन का डेटा आपको दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे रीजन जो दिखाई दे रहे हैं, ये जो ऑर्डर है सेंट्रल पहले आ रहा है, ईस्ट है, फिर साउथ है, वेस्ट है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं हर एक कैटेगरी के अंदर बेसिकली आपको दिखाई दे रहा है सेंट्रल पहले, ईस्ट है, साउथ है, वेस्ट है। मैं चाहता हूँ यहाँ पे ईस्ट पहले, तो मैं बस यहाँ पे ईस्ट लिख दूंगा। जैसे मैंने ईस्ट यहाँ पे लिख दिया, ऑटोमेटिकली यहाँ पे रीऑर्डर हो चुका है, कस्टम ऑर्डर लग गया, राइट। तो ईस्ट ऊपर आ चुका है, सेंट्रल नीचे जा चुका है। मैं यहाँ पे साउथ चाहता हूँ ऊपर, तो साउथ लिखता हूँ, एंटर करता हूँ। तो यहाँ पे हर जगह पे आप देखेंगे, हर एक सब कैटेगरी के अंदर आप देखेंगे रीजन जो है साउथ आपको पहला दिखाई दे रहा है, उसके बाद आपको ईस्ट, सेंट्रल, वेस्ट दिखाई दे रहा है। तो आपको जैसे ऑर्डर चाहिए वैसे आप यहाँ पे लिख सकते हैं। आप वेस्ट पहला चाहते हैं, सेंट्रल पहला चाहते हैं तो आप सेंट्रल लिखिए, सेंट्रल पहला आ जाएगा। वेस्ट पहला चाहते हैं तो वेस्ट, या सेकेंड नंबर पर आपको सपोज ईस्ट चाहिए तो सेकेंड नंबर पर ईस्ट लिखो, थर्ड नंबर पर आपको यहाँ पे चाहिए साउथ, और बाद में सेंट्रल ऑटोमेटिक आएगा। तो west, east, south and central, इस तरह से आप कस्टम ऑर्डर डायरेक्टली टाइप करके रख सकते हैं। तो इंटरेस्टिंग ट्रिक है, ट्रिक नंबर वन। तो अब बढ़ते हैं ट्रिक नंबर टू की तरफ। Trick number two, set custom list. अब ये सेट कस्टम लिस्ट क्या होता है pivot table के अंदर, मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देखिए हमारा प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पे प्रॉब्लम मैं समझाता हूँ, इसकी जरूरत क्यों है इस ट्रिक की, वो समझ में आया आपको। यहाँ पे देखिए जैन टू दिसंबर आपको दिखाई दे रहा है ये रिकॉर्ड, जिसमें आपको सेल्स दिखाई दे रहा है। और मेरे सीनियर ने मुझे कहा कि भाई ये जैन टू दिसंबर नहीं चाहिए, मुझे अप्रैल टू मार्च चाहिए, मतलब फाइनेंशियल ईयर जो होता है ना बेसिकली हमारा अप्रैल टू मार्च, उसके हिसाब से मुझे यहाँ पे चाहिए। तो मैं यहाँ पे अप्रैल लिखूंगा, फिर यहाँ पे उसके बाद मई लिखूंगा, फिर मार्च, ऐसे कस्टम ऑर्डर तो मैं कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे अप्रैल लिखूंगा, ये देखिए ए पी आर मैंने लिख दिया, अप्रैल यहाँ पे ऊपर आ गया और जैन नीचे शिफ्ट हो गया इस तरह से। लेकिन मुझे ऐसे फिर से लिखना पड़ेगा हर एक को, राइट, तो बहुत टाइम जाएगा मेरा ऐसा। तो मैं क्या करूँगा, इसे अंडू कर देता हूँ और मैं यहाँ पे साइड में लिख देता हूँ अप्रैल और इसे मैं यहाँ पे फिल हैंडल से ड्रैग कर लेता हूँ। तो आपको पता है कि भाई अगर मैं इसे ड्रैग करूँगा इस तरह से तो ये पूरा का पूरा अप्रैल टू मार्च इस तरह से आने वाला है बेसिकली, राइट, ये आपको ऑलरेडी पता है। तो हम इसे क्या करेंगे, कस्टम लिस्ट में सेट कर देंगे। तो क्या क्या स्टेप्स रहते हैं ध्यान से देखिए। इसे पहले सेलेक्ट रखिए, फाइल मेनू में जाना है आपको। फाइल मेनू में मैंने क्लिक किया, फाइल के अंदर आपको नीचे मिलेगा एक ऑप्शंस दिखाई दे रही है, यहाँ पे ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है नीचे। जैसे मैं ऑप्शंस पे क्लिक करूंगा एक डायलॉग बॉक्स आएगा जिसके अंदर आपको एडवांस में जाना है। देखिए file option advance, right, advance के अंदर स्क्रॉल के कीजिए नीचे और नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है एडिट कस्टम लिस्ट। एकदम बॉटम में आना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिट कस्टम लिस्ट, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है and here it is what. जैसे आप इसे सिलेक्ट करोगे यहाँ पे देखिए ये नीचे आपको दिखाई दे रहा है जो आपने सिलेक्शन किया हुआ लिस्ट है, इसे आप यहाँ पे करोगे इंपोर्ट। क्या करना है इसे इंपोर्ट, जैसे मैं इंपोर्ट करूँगा ये लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी, राइट, कस्टम लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है एंड ओके करना है, राइट। पहले ये चीज़ आपको कर लेनी है, सब कुछ यहाँ पे पहले सेटअप कर लेना इस तरह से। पूरी की पूरी लिस्ट अप्रैल टू मार्च यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है। ओके एंड ओके बटन पे क्लिक कर देना। नेक्स्ट व्हाट, नेक्स्ट आपको क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इस टेबल के ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे pivot table ऑप्शन में जाना है। Right click pivot table option में पहले जाइए, ध्यान से देखिए मैं क्या बता रहा हूँ। Pivot table ऑप्शन के अंदर जाने के बाद यहाँ पे टोटल एंड फिल्टर्स एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। ये देखिए मैं जूम कर रहा हूँ यहाँ पे टोटल एंड फिल्टर्स, इस पर क्लिक कीजिएगा। टोटल एंड फिल्टर्स पे क्लिक करके यहाँ पे आपको नीचे use custom list when sorting ये वाला चेक होना चाहिए। बेसिकली ये चेक ही रहता है डिफॉल्ट, लेकिन अगर आपने इसे अनचेक किया तो ये नहीं आएगा। Use custom list when sorting, custom list use कर पाए हम सॉर्टिंग के टाइम पे, तो हमने कस्टम लिस्ट ऑलरेडी बना ली हमने, राइट। तो हम इसे यूज़ करने के लिए पहले ये चेक रखेंगे, ऑलरेडी ये चेक रहता है, अगर आपने अनचेक किया तो ये देख लेना, राइट। उसके बाद यहाँ पे आकर करना क्या है, यहाँ पे रो लेबल्स आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको एक ड्रॉप डाउन दिखाई दे रहा है फिल्टर का, क्लिक कीजिए and sort oldest to newest, ये देखिए सॉर्ट ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट पे क्लिक कीजिए। You can have a new sorting method. April दिखाई दे रहा है आपको, मई, जून, जुलाई, yes April to March financial year के हिसाब से, right. So this was trick number two. अब ट्रिक नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। Trick number three, calculations in pivot table. Yes, we can make a calculations in pivot table, but how, let's see और ऑन स्क्रीन गाइज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास है Jan to December data, right. What I wanted to make calculations हो ये, मुझे यहाँ पे क्या करना है, जैन टू दिसंबर जो दिखाई दे रहा है ना, इसकी रनिंग टोटल निकालनी गाइज। अब रनिंग टोटल क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। रनिंग टोटल मतलब क्या, मैं चाहता हूँ कि जैन में जो सेल्स आपको दिखाई दे रहा है ये दिख रहा है four lakh something thirty seven thousand, Feb में क्या दिख रहा है four lakh thirty eight thousand. तो इन दोनों की टोटल यहाँ पे नेक्स्ट में आ जाए, फिर इन तीनों की टोटल यहाँ पे नेक्स्ट सेल में आ जाए, इन चारों की टोटल इस नेक्स्ट सेल में आ जाए, रनिंग टोटल बेसिकली। तो ये करने के लिए हमें फॉर्मूला देने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। करना क्या है, सिंपल है, इस पर क्लिक कीजिए, Pivot table पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको राइट साइड में Pivot table ऑप्शंस मिलेंगे। अगर नहीं मिल रहे तो आपको जाना है Pivot table एनालाइज टूल में और फील्ड लिस्ट को ऑन कर लेना। ये फील्ड लिस्ट अगर क्लोज है तो देखिए Pivot table एनालाइज टैब ऊपर दिखाई दे रहा है। नए वर्जन में Pivot table एनालाइज नाम से टैब आता है, पुराने में खाली एनालाइज नाम आता था। अब यहाँ पे एनालाइज पे यहाँ पे फील्ड लिस्ट बटन पे क्लिक करना है। क्लिक किया, मैंने ऑलरेडी क्लिक किया। इसमें आपको क्या करना है, फील्ड लिस्ट में हम आ चुके हैं। फील्ड लिस्ट में हमें क्या करना है, बेसिकली यहाँ पे सम ऑफ सेल्स हमने एक बार ऐड किया है, सम ऑफ सेल्स जो है दोबारा ऐड करेंगे। मतलब यहाँ पे सेल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप वापस करेंगे। सेल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप वैल्यूज़ में करना है। ये देखिए वैल्यूज़ में सम ऑफ सेल्स टू, राइट, आने दो, सम ऑफ सेल्स टू आ गया, राइट। यहाँ पे आप टाइटल बदल सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करो टाइटल बदल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। बट हमें क्या करना है फिलहाल टाइटल बदलने के पहले हमें रनिंग टोटल में कन्वर्ट करना है क्योंकि ये सेम आ रहा है। तो इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आना है आपको शो वैल्यूज एज में आना है। देखिए गाइज शो वैल्यूज एज एक ऑप्शन आपको मिल रहा है, जहाँ पे आपको रनिंग टोटल इन एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। जब आप रनिंग टोटल इन क्लिक करोगे तो वो पूछेगा कि भाई रनिंग टोटल इन कैसे आएगा। इस डायलॉग बॉक्स को आप सेलेक्ट कीजिए और मंथ ऑर्डर डेट चाहिए या फिर आपको यहाँ पे ईयर्स चाहिए, तो मुझे मंथली ही चाहिए बेसिकली, तो मैं इसे मंथ्स रख के ओके करूँगा। And here you will have your running total, right guys. ये देखिए ये है पहले मंथ का जैन का, फिर ये दोनों का एडिशन, फिर इन तीनों का एडिशन, इन चारों का addition. I don't need to explain it more, right. इस तरह से आप कर सकते हैं। Even you can compare like year wise भी, लाइक ईयर वाइज भी कंपेयर यहाँ पे एक कैलकुलेशन और कर सकते हैं। जैसे I am going to show you right now. करना क्या है उसके लिए देखिए आप दोबारा यहाँ पे सम ऑफ सेल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए। सम ऑफ सेल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप किया, इस वाले में राइट क्लिक करो और शो वैल्यूज एज में बहुत सारी चीज़ें होती है, उसमें हम लेने वाले हैं डिफरेंस फॉर्म। ये देखिए परसेंटेज डिफरेंस फॉर्म ले सकते हैं आप, परसेंटेज वाइज चाहिए या डिफरेंस फॉर्म भी ले सकते हैं। मैं परसेंटेज डिफरेंस फॉर्म ले रहा हूँ फिलहाल। परसेंटेज डिफरेंस फॉर्म ईयर्स, पहले मैं लूँगा ऊपर ईयर्स। ओके, मैं देखना चाहता हूँ 2019 एंड 20 का रिकॉर्ड यहाँ पे, तो प्रीवियस ईयर का क्या कंपैरिजन है, मैंने ईयर्स रखा और प्रीवियस ईयर ओके करूँगा। तो ऑफकोर्स यहाँ पे तो ब्लैंक आएगा क्योंकि 2019 के पहले कुछ सेल्स नहीं है, बट 20 के पहले 2019 है, तो दिखाई दे रहा है कि प्रीवियस सेल के कंपेयर में हमारा कितना सेल इस साल में वो पर्टिकुलर महीने में बढ़ा है, यहाँ पे वो बता रहा है, राइट। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। We don't need to put any kind of formula inside pivot table. भाई भाई यहाँ पे कैलकुलेशन ऑटोमेटिक हो रहा है, तो इस बात पे इस ट्रिक को लाइक they दो और ऐसे ही tricks टिप्स हैक्स अगर आपको सीखने बेसिकली तो चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखना गाइस। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए अपने लाइफ में अगर आपको कुछ ग्रो करना है ना तो आपको नए स्किल सीखने बहुत ज़रूरी है। स्किल सीखना उतना इंपॉर्टेंट है जितना कि आप इन्वेस्टमेंट को समझते हैं, जितना कि आप मनी सेविंग को समझते हैं, अपने टाइम सेविंग को समझते हैं। बेसिकली मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप स्किल सीखते हो तो स्किल आपको जो आपने स्किल सीखने के लिए इन्वेस्टमेंट किया है वो आपको एक गुना दो गुना नहीं सौ गुना तक रिटर्न दे सकता है। ये मैंने खुद मेरी लाइफ में अप्लाई करके देखा है। मैंने जो नए स्किल सीखे उनका बेनिफिट मेरे लाइफ में बहुत हुआ और इसीलिए आपको हमेशा नए स्किल सीखते रहने चाहिए। और स्किल्स कहाँ से सीखे, तो इसके लिए हमने स्किल कोर्स नाम का एक प्लेटफॉर्म डिज़ाइन किया आपके लिए, जहाँ पे आप ढेर सारे कोर्सेज घर बैठे बैठे सीख सकते हैं इन ऐप वीडियो डाउनलोड के साथ। वीडियो डाउनलोड होता है, कोर्स कंप्लीशन Certificate होता है। एंड आपको लाइफ में अगर कुछ करना है ना सही में, तो भाई आपको सेल्फ स्टडी यहाँ पे करना पड़ेगा, जिसकी आदत हमारे ऐप से आपको लगने वाली है। जी हाँ, सेल्फ स्टडी आप कर सकते हो। देखिए ऐसे वैसे तो आप शॉर्ट देखने में, यूट्यूब के अलग अलग मतलब इंटरटेनिंग वीडियोज़ देखने में टाइम स्पेंड करते हो। अगर आप अपने लिए कुछ टाइम स्पेंड करते हो तो बेसिकली फिर वो वैल्यूएबल रहेगा, जो आपके लाइफ में कुछ ना कुछ अर्निंग देगा। आपके इन्वेस्ट किए हुए अमाउंट जो है लर्निंग के लिए वो उसका रिटर्न देगा। टाइम और जो अमाउंट आप लर्निंग में इन्वेस्ट करते हो उससे कई ज़्यादा रिटर्न्स आपके लाइफ में आने वाला है। और एक अच्छी खासी लाइफ जीने के लिए आपको चाहिए फाइनेंशियली स्टेबल रहना, राइट। तो फाइनेंशियली स्टेबल आप तभी हो पाओगे जब आप ज़्यादा कुछ कमा पाओगे, तभी आप सेव कर पाओगे, right. So this is my suggestion you to go and learn new courses from our portal, that is a skill course. Play store पे जाकर स्किल कोर्स ऐप सर्च कीजिए। 50,000 प्लस ऐप डाउनलोड्स है यहाँ पे, 4.5 से भी ज़्यादा रेटिंग हमारे ऐप को लोगों ने दिया है। बहुत सारे लोग सीखते हैं यहाँ पे ऑलरेडी, घर बैठे बैठे I S O Certificate के साथ कोर्सेज मिल रहे हैं। इसीलिए फिलहाल तो मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी, बाकी आपका डिसीजन है where you want to spend your time, right. तो मैंने आपको आइडिया दे दिया भाई टाइम कहाँ पे स्पेंड करना है, वो आपका डिसीजन होता है। फिलहाल नेक्स्ट ट्रिक की तरफ बढ़ने वाले हैं, that is what, that is what apply filter on data. Let's move. So this is the trick number four guys. यहाँ पे क्या होता है, जब आप देखोगे इसमें मैंने Pivot table तो बनाया, but I am unable to apply the filter over here, right. कैसे, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और डेटा में जाता हूँ, फिल्टर का ऑप्शन तो यहाँ पे हाईलाइट ही नहीं हो रहा है। कंट्रोल शिफ्ट एल भी हम इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन ही हाईलाइट नहीं है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो, तो करना क्या है, करना सिंपल है, एकदम सिंपल। आपको कर्सर नेक्स्ट कॉलम में रख देना है। नेक्स्ट कॉलम में रखते ही डेटा में जाकर यहाँ पे आप देख सकते हैं फिल्टर हाईलाइट हो चुका है। तो आप बोलोगे क्या यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो ये फिल्टर अप्लाई होगा? ऑफकोर्स होगा। या फिर आप कंट्रोल शिफ्ट एल दबा दीजिए, शॉर्टकट की है, ये देखिए फिल्टर अप्लाई हो गया है। यहाँ से देखिए मैं क्लिक करके भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे इस पर्टिकुलर कॉलम के लिए अभी फिल्टर लग चुका है, राइट। तो आपको याद रखना है कि भाई Pivot table के डेटा पे क्लिक करोगे तो फिल्टर ऑप्शन आपको डिसेबल मिलेगा, बट आगे के कॉलम में क्लिक करोगे तो वो एक्टिव रहेगा और जैसे आप इसे अप्लाई करोगे यहाँ पे वो Pivot table पे अप्लाई हो जाएगा। इंटरेस्टिंग ट्रिक लगी ना। अब नेक्स्ट ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं, trick number five. Trick number five में show details and disable details, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। बेसिकली ये जरूरी क्यों होता है, क्या होता है, बहुत सारी बार हमारे पास डेटा इस तरह से और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि भाई एसेसरीज का रिकॉर्ड है, ये सब कुछ है। तो कहीं पे भी यहाँ पे बाइंडर्स पे आके मैं सपोज डबल क्लिक कर लेता हूँ तो यहाँ पे बाइंडर्स का पूरा का पूरा इन डिटेल यहाँ पे रिकॉर्ड आ जाता है। ये देखिए बाइंडर्स का पूरा का पूरा बाइंडर सब कैटेगरी का यहाँ पे इन डिटेल रिकॉर्ड आ गया। ये आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं, मतलब यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए किसी भी आप कैटेगरी के ऊपर, उसका पूरा चेयर्स का डिटेल चाहिए, चेयर का डिटेल चाहिए तो चेयर के यहाँ पे सम ऑफ सेल्स पे डबल क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखिए चेयर का पूरा का पूरा डिटेल्स आपको इन डिटेल रिकॉर्ड आ जाता है, चाहिए तो। लेकिन कभी गलती से ये डबल क्लिक होता है और यहाँ पे एक्स्ट्रा शीट ऐड हो जाती है हमारे excel में, तो अगर आप इस डबल क्लिक को डिसेबल करना चाहते हैं, बेसिकली आप ये इन डिटेल जो हो रहा है उसे डिसेबल करना चाहते हो, तो उसका भी सेटिंग मैं आपको बता रहा हूँ। करना क्या है, यहाँ पे pivot table पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको pivot table ऑप्शन मिल जाएगा राइट क्लिक के अंदर, इस पर क्लिक कीजिए। जहाँ पे क्लिक करने के बाद एक डायलॉग बॉक्स आएगा, जिस डायलॉग बॉक्स के अंदर आपको यहाँ पे मिलेगा डेटा ऑप्शन। डेटा ऑप्शन में क्लिक कीजिए और इनेबल शो डिटेल ये वाला जो छोटा सा बटन दिखाई दे रहा है इसको अनचेक कीजिए, जो मैंने ऑलरेडी अनचेक अभी कर दिया है। राइट क्लिक करके अनचेक किया, ओके कीजिए और अब यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए, no problem, we can change this part of pivot table ऐसा लिख के आएगा, लेकिन ये यहाँ पे नई शीट इंसर्ट नहीं होगी, इन डिटेल रिकॉर्ड नहीं शो होगा। तो शो करना है तो डबल क्लिक कीजिए, नहीं शो करना है तो उसको डिसेबल करके रख दीजिए। That's it. Trick number six की तरफ बढ़ते। Trick number six, top and bottom analysis. अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सब कैटेगरी वाइज मेरे पास सेल्स है। मैं यहाँ पे इन सभी कैटेगरी में बस टॉप फाइव रिपोर्ट देखना चाहता हूँ या बॉटम फाइव सब कैटेगरी का ही सेल्स देखना चाहता हूँ कि भाई जिसका सबसे कम सेल्स हुआ है वो मुझे मैनेजर को बताना है। तो करना क्या है, बेसिकली रो लेबल जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे एक छोटा सा फिल्टर है, क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है value filters guys. Value filters में जाइए और नीचे आपको टॉप बॉटम ये दिखाई दे रहा है टॉप टेन, इस पर क्लिक कीजिए। ये खाली टॉप ही बताएगा ऐसा नहीं, यहाँ पे टॉप की जगह आपको मिल जाता है बॉटम भी, राइट, टॉप बॉटम। आप बॉटम चाहिए बॉटम ले लो, टेन नहीं मुझे पाँच ही रिकॉर्ड चाहिए, तो यहाँ पे पाँच आइटम्स, कितने आइटम्स शो करेंगे, पाँच आइटम्स। मैं सब कैटेगरी वाले आइटम्स की बात कर रहा हूँ, गलत मत समझना। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं भैया ये आइटम पाँच आइटम्स आ गए। तो यहाँ पे आपको टॉप फाइव मिल रहे हैं और यहाँ पे सेल्स के हिसाब से आप देखेंगे तो ये टॉप फाइव है हमारी सेल्स रेंज के हिसाब से। अगर बॉटम फाइव देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और सेम मैं वैल्यू फिल्टर्स में जाके टॉप की जगह बस यहाँ पे बॉटम क्लिक कर दूंगा guys, and here you will have a bottom five sub category जिनका सेल्स सबसे कम है। That's it guys, trick number six में इतना ही। बढ़ते हैं tricks नंबर सेवन की तरफ। Trick number seven, set default layout. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत बार हमें ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। क्या होता है बेसिकली यहाँ पे एक pivot table आपने डिज़ाइन कर लिया, राइट। अब इस pivot table में आपको एक ग्रैंड टोटल नहीं चाहिए और ये वाला भी ग्रैंड टोटल नहीं चाहिए, राइट। तो आपने कुछ यहाँ पे ऐसा सेट कर लिया कि भाई इसका ग्रैंड टोटल मुझे हाइड करना है, तो हाइड करना है तो, तो यहाँ पे मुझे ग्रैंड टोटल को हाइड करना है तो मैं डिज़ाइन टैब में जाऊँगा। सिंपल है, डिज़ाइन टैब यहाँ पे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है और इस डिज़ाइन टैब के अंदर ग्रैंड टोटल एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए ऑफ रोज एंड कॉलम दोनों भी ऑफ कर देना है ग्रैंड टोटल। अब मेरे पास ये लेआउट है। ऐसे अपने pivot table में ढेर सारे चेंजेस किए, आपको लगता है कि यार ये चाहिए ये नहीं चाहिए, और आपने एक लेआउट बना लिया। तो आपको लगता है अभी मैं जो pivot table आगे इंसर्ट करूंगा ये यही लेआउट में आना चाहिए, वो ग्रैंड टोटल वगैरह बार बार डिस्प्ले नहीं होनी चाहिए। तो इसका लेआउट आप डिफॉल्टली सेव कर सकते हैं। कैसे, स्टेप्स देखिए। फाइल में जाना है, ऑप्शन में जाना है, इंटरेस्टिंग है, फाइल में जाना है, ऑप्शंस में जाना है, राइट। जैसे हमने कस्टम लिस्ट के लिए किया था, फाइल ऑप्शंस में जाइए, उसके बाद यहाँ पे डेटा में आपको क्लिक करना है बेटा, डेटा में क्लिक करना है बेटा, राइट क्लिक कर दिया।
एडिट डिफ़ॉल्ट लेआउट, यहाँ पे क्लिक कीजिए। एडिट डिफ़ॉल्ट लेआउट पे क्लिक करने के बाद आपका इस Pivot table में कर्सर रख देना है कहीं पे भी, और ऑलरेडी कर्सर था, लेआउट इंपोर्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे लेआउट इंपोर्ट कर लोगे, ये होगा आपके Pivot table के लिए डिफ़ॉल्ट लेआउट। मतलब नेक्स्ट टाइम आप Pivot table बनाओगे तो आपको ग्रैंड टोटल नहीं दिखाई देगी, या जो भी आपने अप्लाई किया है बेसिकली वो नहीं दिखाई देगा। यहाँ से भी आप वैसे सब टोटल दिखाना है नहीं दिखाना है, क्या क्या Pivot table में सब कुछ सेट करके रख सकते हैं, आपको चाहिए जैसे यहाँ से भी खुद से कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे ये डिफ़ॉल्ट लेआउट रहता है पहले से, आप इंपोर्ट करोगे यहाँ से तो ये वाला जो सेटिंग है वो यहाँ पे आ जाएगा basically, right. So this is the option, with that you can set a default layout for your pivot table, right guys. Time saving है। ट्रिक नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं। Trick number eight, hide buttons from pivot table. कैसे? यहाँ पे देखिए बहुत बार क्या होता है कि यहाँ पे बटन्स आ रही है, देखिए माइनस बटन, यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करके आप एक्सपांड कर सकते हैं, एक्सपांड कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे ये प्लस माइनस बटन है, लेकिन हमें ये बटन प्रिंट में नहीं चाहिए रहते, तो बहुत लोग क्या करते हैं, इसे कॉपी करते हैं और पेज स्पेशल करके ये बटन हटाने की कोशिश करते हैं, पेज स्पेशल पेज वैल्यूज़ करते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं, सिंपल है। इसको हटाना है तो आपको जाना है यहाँ पे Pivot table एनालाइज टैब में ये बटन हाइड करने के लिए। यहाँ पे देखिए Pivot table एनालाइज टैब में let me zoom it guys, right corner में आपको मिल रहा है प्लस माइनस, ये दिखाई दे रहा है प्लस माइनस बटन, राइट। इस पर क्लिक कीजिए, यू कैन सी वो बटन हाइड हो चुका है, राइट। सो ट्रिक नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। Trick number nine, repeat items. Item को रिपीट कर सकते हैं कैसे? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है 2019 यहाँ पे ऊपर है और यहाँ पे ब्लैंक है पूरा पूरा, बाद में 2020 आ रहा है और यहाँ पे ब्लैंक है। उसके बाद जैन के नीचे भी ये जैन मंथ का ही है, फर्नीचर ऑफिस सप्लाई टेक्नोलॉजी, ये फेब मंथ का ही, लेकिन यहाँ पे फेब रिपीट नहीं हो रहा है। तो इसे रिपीट कैसे करते हैं? यहाँ पे दो तरीके, एक तो आप रिपीट करने के लिए जा सकते हैं डिज़ाइन टैब में। देखिए डिज़ाइन टैब यहाँ पे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, here it is. Design tab के अंदर रिपोर्ट लेआउट के अंदर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है, नीचे आप देखेंगे repeat all item labels, right. तो यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो सारे आइटम लेबल के रिपोर्ट यहाँ पे रिपीट हो जाते हैं। देखिए 2019 भी हो रहा है, जैन भी हो रहा है। तो भाई मुझे यार ये 2019 रिपीट नहीं करना है, बस ये मंथ का ही करना है, एक स्पेशली मंथ का। तो इसे कंट्रोल जेड करो, अंडू करो। यहाँ पे बस मुझे इसी का करना है, ये पर्टिकुलर कॉलम का, मंथ का ही, मुझे ईयर का नहीं करना, ईयर रहने दो ऐसे ही। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आएंगे फील्ड सेटिंग के ऊपर। ये देखिए नीचे फील्ड सेटिंग ऑप्शन आपको मिल रहा है। इस कॉलम से रिलेटेड फील्ड सेटिंग हम कर पाएंगे इस डायलॉग बॉक्स के अंदर। इस डायलॉग बॉक्स में करना क्या है, लेआउट एंड प्रिंटिंग में क्लिक करना है गाइस। लेआउट एंड प्रिंटिंग में ये देखिए रिपीट आइटम लेबल्स, बस इसी का है, इसी कॉलम का है, right. Look at here guys, right, उसी कॉलम का हो गया, 2019 को रिपीट नहीं किया उसने, right. So this was trick number nine. अब लास्ट ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं। दोबारा एक बार बता देता हूँ कि भाई अब तक ये ट्रिक पसंद आए तो लाइक कीजिए, लोगों के साथ, लोगों के साथ मतलब अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए अभी तक नहीं किया तो। सो ट्रिक नंबर टेन है, अगर ये इंटरेस्टिंग ट्रिक है, अगर मैं यहाँ पे आपको डेटा दिखाऊँ, सेपरेट शीट का ये ट्रिक है बेसिकली।
यहाँ पे मैं डेटा दिखा रहा हूँ central east south and west, ये जोन का रिकॉर्ड, रीजन का रिकॉर्ड आपको दिखाई दे रहा है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास कैटेगरी भी है, कैटेगरी को मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप फिल्टर में किया, ये देखिए कैटेगरी को मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप फिल्टर में किया है। अब यहाँ पे कैटेगरी ऊपर आ चुका है और यहाँ पे जो कैटेगरी दिख रही है ना, फर्नीचर है, ऑफिस सप्लाईज है एंड टेक्नोलॉजी, तीन कैटेगरी, इन तीनों को मैं सेपरेट पेज पे लेना चाहता हूँ, सेपरेट सीट पे, मतलब तीनों का। अब ये तीनों का कंबाइन आ चुका है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे फिल्टर लगा सकता हूँ, फर्नीचर का लगाऊँ तो फर्नीचर का दिखाई देगा, मैं यहाँ पे ऑफिस सप्लाईज लगा दूँ तो ऑफिस सप्लाई का दिखाई देगा। तो ये मुझे रखना है कौन सा, वो आपके ऊपर, हमारे ऊपर है, मतलब ऑल करता हूँ मैं तो ऑल कर देता हूँ। तो बेसिकली मुझे ये सबका सेपरेट सेपरेट शीट चाहिए, ये जो रिपोर्ट है अलग अलग शीट पे चाहिए, right. So how I can do that, ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, इंटरेस्टिंग है, right. Pivot table analyse tab में जाइए, जानना चाहते हैं ना आप, मेरे पीछे आइए, <laughs> pivot table एनालाइज टैब में आइए। उसके बाद इस टेबल को पहले सेलेक्ट रखिए, कर्सर यहाँ पे है, ऑप्शंस में नीचे आना है, जो बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होता है, एंड ऑप्शंस के अंदर show report filter pages guys, show report filter pages पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे वो बताएगा कि भाई कैटेगरी, लेकिन याद रखिए कि भाई ये फिल्टर में आपने कुछ ऐड किया रहेगा तो ही ये क्लिक होगा। यहाँ पे मैंने कैटेगरी ऐड किया है फिल्टर्स के अंदर तो ही ये क्लिक होगा। बहुत सारे लोग फिल्टर में कुछ ऐड नहीं करते एंड बोलते हैं कि सर हमारा report show report filter pages highlight ही नहीं हो रहा है। देखिए ना, मैं दिखाता हूँ आपको, ये मैंने कैटेगरी रिमूव किया एंड ऑप्शन में जाकर क्लिक, सॉरी ऑप्शन में ड्रॉप डाउन में जाता हूँ, हम्म, ये हाईलाइट नहीं है, इसका रीज़न समझ में आया होगा आपको। तो मैं वो भी बता देता हूँ कि भाई क्या होता है प्रैक्टिस करते समय आपके साथ। वैसे मैं बताऊँ कि ये जो प्रैक्टिस फाइल है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है पूरी की पूरी pivot table, ये जो मैंने tricks बताए, और उसे आप मेरे एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। क्या करना है, एप्लीकेशन पे जाना है, फ्री में है डाउनलोड करने के लिए। एप्लीकेशन पे जैसे आप जाओगे आपको होम टैब में, एप्लीकेशन के ऊपर होम टैब में आपको एक सेक्शन मिल जाएगा जो कि है हमारा स्टडी मटेरियल नाम का। स्टडी मटेरियल नाम पे टैप कीजिए और उसके अंदर आपको यूट्यूब चैनल प्रैक्टिस फाइल एक फोल्डर मिलेगा जिसके अंदर आपको specially learn more channel, complete technology channel, सभी चैनल की प्रैक्टिस फाइल मिलेगी। फिलहाल ये वीडियो आप Learn More पे अभी देख रहे हो तो Learn More चैनल के फोल्डर में टैप कीजिए और उसमें आपको मिलेगा pivot table 10 tricks का excel प्रैक्टिस फाइल। आपको वहाँ पे जाकर डाउनलोड, बहुत सारी प्रैक्टिस फाइल मिलेगी, वहाँ से आप फ्री में डाउनलोड कर लो, नो इशूज़, राइट। तो ये सारी फ्री फाइल्स आपको वहाँ पर प्रैक्टिस के लिए मैंने दे दी है। सो दैट्स इट. यहाँ पे क्या करेंगे अभी, ये शो रिपोर्ट फिल्टर पेजेस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे एंड नीचे देखिए, नीचे ध्यान दीजिए, नीचे मतलब कहाँ पे देखना है, नीचे मतलब यहाँ पे बॉटम में, इस excel शीट में, नीचे मतलब स्क्रीन को छोड़ के मत देखिए, स्क्रीन पे बॉटम में देखिए, यहाँ पे आपको सेपरेट शीट और रिपीट आइटम्स वगैरह ये सारी शीट्स दिखाई दे रही है जो कि हमने अभी देखी। लेकिन अभी मैं कैटेगरी पे क्लिक करके ओके करता हूँ, ढैन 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 मतलब क्या, ढैन ढैन मतलब म्यूजिक नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, नीचे फर्नीचर का शीट है, ऑफिस सप्लाई का शीट है, टेक्नोलॉजी का शीट है और सेपरेट शीट वाला शीट है। तो फर्नीचर, ऑफिस सप्लाई और टेक्नोलॉजी, ये तीनों कैटेगरी का अलग अलग कैटेगरी वाइज, ये देखिए फर्नीचर है, यहाँ पे ऑफिस सप्लाई पे क्लिक कीजिए, ये देखिए ऊपर, let me zoom it, office supplies, right. So this way you can separate the sheet. And ऐसे बहुत सारी चीज़ें pivot table में कर सकते हैं दोस्तों, इसके लिए ऑलरेडी वीडियो मैंने बनाया। एंड, uh, इसका जो है ना बेसिकली, uh, कोर्स भी मैंने डिज़ाइन करके रखा है, excel मास्टरी कोर्स है, एम आई एस है, एवरीथिंग, लाइक बहुत सारी चीज़ें हमने कवर करके रखी है। And even we have started our Power B I master class also. So if you are interested you can contact to our team and Power B I master class के बारे में इंफॉर्मेशन ले लो, right. Power B I master class हमने स्टार्ट किया है, that will be a live lecture session के साथ होता है। एंड, uh, आपको पावर बी आई मास्टर क्लास कैसे ज्वाइन करना है सारी टीम आपको गाइड करेगी, don't worry, you just contact to our team if you are interested to learn about Power BI in detail with DAX functions, with analysis, data analytics and business analytics का क्या जॉब रोल रहता है वो आपको Power BI में सीखने मिलता है दोस्तों। सो, ये थोड़ा सा अलग पैकेज है and it is for those only who are highly interested to learn something in a, a data industry, right? So contact our team regarding Power BI master class. That's it guys, इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, लोगों को सिखाते रहिए, खुद भी स्मार्ट बनिए। Bye bye guys.